परिचय प्रिया, तुम इन तीलियों के साथ क्या कर रही हो? मैं इन तीलियों की सहायता से अलग-अलग तरह की आकृतियां बना रही हूँ. देखो, मैंने एक समानतर चतुर्भुज बनाया है. ये तो अच्छा है. क्या आप तो मैं त्रेभुज बना सकती हो? हाँ, मैं बना तो सकती हूँ, पर अब मेरे पास सिर्फ दो तीलियां बची है. कोई समस्या नहीं, तुम अब भी एक तरेभुज बना सकती हो? लेकिन कैसे? ये तीलियां मुझे दो. देखो, अब दोनों आकृतियों का आधार एक ही है. हाँ, ये तो बहुत आसान था. आउ, इस अध्याय में हम ऐसी ही और भी आकृतियों के बारे में जानते हैं. उद्देश्य इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे. एक ही आधार पर तथा एक ही समानतर रेखाओं के बीच के समानतर चत्रभुजों को समझना. एक ही आधार पर तथा एक ही समानतर रेखाओं के बीच के समनतर चत्रभुजों को समझना. परिभाशाएं किसी भी समतल क्षित्र के विस्तार अथवा उसकी माप को उस क्षित्र का क्षित्रफल कहते हैं। और क्या आप जानते हैं कि समतल क्षित्र क्या है? किसी समतल का वह भाग जो किसी बंद आकरिती के अंदर हो वहा उसी आकरिती का समतल क्षित्र कहलाता है दो सरवांग सम आकरितियों के क्षित्रफल समान होते हैं लेकिन समान क्षित्रफल वाली आकरितियां सरवांग सम हो यहां आवश्यक नहीं है किसी आक्रिती के क्षिद्रफल को AR से भी दर्शाया जा सकता है उधारण के लिए त्रिभुज ABC का क्षिद्रफल के स्थान पर AR ABC भी लिखा जा सकता है एकी ही आधार पर बनी आक्रितियां इस आक्रिती की ओड़ देखिए यहां दो आक्रितियां हैं एक आयत ABCD और एक समांतर चत्रभुज CDEF अब हम देख सकते हैं कि दोनों आक्रितियों में आधार CD उभैनिष्ट है ठीक इसी तरह इस आक्रिति में त्रिभुज ABC और त्रिभुज BCD एक ही आधार BC पर स्थित है अब इस आक्रिति को देखें इसमें एक त्रिभुज ECD और एक समांतर चत्रिभुज ABCD दोनों एक आधार यानि CD पर स्थित हैं एक आधार और एक ही समांतर रेखाओं के बीच की आक्रितियां अब इस आक्रिति की ओर देखें हम देख सकते हैं कि समांतर चत्रिभुज ABC तथा समांतर चत्रिभुज ABFD में आधार AB उभैनिष्ट है साथी समांतर चत्रिभुज ABC के शीष C और E जो भुजा AB के सम्मुख हैं तथा समांतर चत्रिभुज ABFD के शीष D और F जो भुजा AB के सम्मुख हैं A के ही भुजा CF पर हैं जो AB के सम्मुख है इसलिए हम कह सकते हैं कि दोनों समानतर चत्रभुज A की ही आधार AB पर तथा A की ही समानतर रेखाऊं AB तथा CF के बीच इस्थित हैं ठीक इसी तरह इस जित्र में ADB तथा ACB दोनों समानतर चत्रभुज A की ही आधार AB पर तथा A की ही समानतर रेखाऊं AB तथा DC के बीच स्थित हैं इसलिए दो आकरितियां यदि A की ही आधार परिस्थित हैं और उभैनिश्ट आधार के सम्मोकिस्थित उनके शीर्ष एक ऐसी रेखा परिस्थित हैं जो आधार के समानतर हैं तो वो आकरितियां A की ही आधार और A की ही समानतर रेखाऊं के बीच की आकरितियां कहलाएंग एकी ही आधार और एकी ही समानतर रेखाओं के बीच इस्थित समानतर चतरभुज प्रमय एकी ही आधार और एकी ही समानतर रेखाओं के बीच इस्थित समानतर चतरभुजों के खित्रफल समान होते हैं. आईए इस प्रमय को सिध्ध करें. दिया गया है दो समानतर चुत्रभुज A, B, E, C और A, B, F, D जो एक ही आधार A, B तथा एक समानतर रेखाऊं A, B और C, F के बीच इस्थित हैं हमें ये सिद्ध करना है कि A, B, E, C का चित्रफल बराबर है A, B, F, D के चित्रफल के तरिभुज A, D, C और तरिभुज B, E, F में कोण A, C, D बराबर है कोण B, E, F के क्योंकि ये समानतर रेखाऊं A, C, सरवांगसम, B, E तथा तरियक रेखा C, F के संगत कोण है इसे समीकरण एक से चिन्हित कीजिए कोण A, D, C बराबर है कोण B, F, E के क्योंकि ये समानतर रेखाऊं A, D, सरवांगसम, B, F तथा तरियक रेखा C, F के संगत कोण है इसे समीकरण 2 से चिन्हित कीजिए इसलिए तरिभुज के कोण योगण के अनुसार कोण C, A, D बराबर है कोण E, B, F के इसे समीकरण 3 से चिन्हित कीजिए साथ ही A, C बराबर है B, E, K ये समानतर चत्रभुज A, B, E, C की सम्मुग भुजाएं है इसे समीकरण 4 से चिन्हित कीजिए इसलिए A, S, A नियम द्वारा समीकरण 1, 3, 4 का प्रियोग करते हुए त्रिबुज A, D, C और त्रिबुज B, E, F सरवांगसम हैं जोकी सरवांगसम आगरितियों के क्षित्रभल समान होते हैं इसलिए A, D, C का क्षित्रभल बराबर है B, E, F के क्षित्रभल के इसे समीकरण 5 के रूप में चिन्हित कीजिए अब A, B, E, C का क्षित्रभल बराबर है A, D, C के क्षित्रभल जमा A, B, E, D के क्षित्रभल के हम जानते हैं कि ADC बराबर है BEF के इसलिए हम इसे इस तरह भी लिख सकते हैं कि समीकरण 5 का उप्योग करते हुए ABEC का क्षित्रफल बराबर है BEF के क्षित्रफल जमा EDAB के क्षित्रफल के जो ABFT के क्षित्रफल के बराबर है इसलिए समानतर चतरभुज, ABEC तथा ABFT दोनों के क्षित्रफल बराबर है प्रमाई का विलोम अब हम सिद्ध कर चुके हैं कि एकी ही आधार और एकी ही समानतर रेखाओं के बीच समानतर चतरभुजों के क्षित्रफल समान होते हैं इस प्रमाई का विलोम भी सत्य है जिसके अनुसार एकी ही आधार परिस्थेत समान ख्षित्रफल वाले समान तर चत्रभुज एक ही समान तर रेखाउं के बीच इस्थित होते हैं. उधारण यदि एक समान तर चत्रभुज और एक तर भुज एक ही आधार और एक ही समान तर रेखाउं के बीच इस्थित हैं, तो सिध कीजिए कि समान तर चत्रभुज उसी तर भुज जैसे दो तर भुजों से पना होता है. मान लिते हैं कि एक उभयनिष्ट आधार BC पर और एक ही समान तर रेखाउं AE और BC के बीच समान तर चत्रभुज ABCD और एक तर भुज EBC इस्थित है. हप सिध करते हैं कि समान तर चत्रभुज ABCD तर भुज EBC जैसे दो तर भुजों से बना है. रचना रेखा AC खीचिये चूंकि विकन AC समानतर चतरभुज को दो पराबर भागों में बाट रही है इसलिए समानतर चतरभुज ABCD त्रिभुज ABC से दुगना है किन्तु त्रिभुज ABC और EBC, A की ही आधार BC और A की ही समानतर रेखाओं AE और BC के बीज इस्थित हैं इसलिए वह दोनों समान है इसलिए समानतर चतरभुज ABCD त्रिभुज EBC जैसे दो त्रिभुजों से बना है इती सिथम एक समलंब ABCD है जिसमें AB सरवांग सम है DC के विकन AC और BD एक दूसरे को ओपर काटते हैं सिद्ध कीजे कि त्रिभुज AOD का क्षित्रफल त्रिभुज BOC के क्षित्रफल के बराबर है हल यह देखा जा सकता है कि त्रिभुज DAC और त्रिभुज DBC A की ही आधार DC पर और A की ही समानतर रेखाऊं AB और CD के बीच स्थित हैं इसलिए त्रिभुज DAC का क्षित्रफल बराबर है त्रिभुज DBC के क्षित्रफल के अर्थात त्रिभुज DAC का क्षित्रफल घटा त्रिभुज DOC का क्षित्रफल बराबर त्रिभुज DBC का क्षित्रफल घटा त्रिभुज DOC का क्षित्रफल और इस प्रकार त्रिभुज AOD का क्षित्रफल त्रिभुज BOC के क्षित्रफल के बराबर है एक ही आधार तथा एक ही समानतर रेखाऊं के बीच स्थित त्रिभूज प्रमाएं, एक ही आधार या बराबर आधारों और एक ही समानतर रेखाओं के बीच इस्थित त्रिभुजों के ख्षित्रफल समान होते हैं दिया गया है एक ही आधार BC और एक ही समानतर रेखाओं BC तथा ED के बीच इस्थित दो त्रिभुज ABC और DVC हैं सिध्धिकरणा है, त्रिभुज A, B, C का क्षित्रफल बरावर है, त्रिभुज D, B, C के क्षित्रफल के रचना B से होते हुए C, A के समानतर E पर बनी D, A को काटती हुई, B, E खींचिये और C से होते हुए BD के समानतर, F पर पनी AD को काटती हुई CF रेखा खींचिये. उपत्ती निर्मान के अनुसार हमारे पास दो समानतर रेखाएं BE और CA हैं, और BC EA के समानतर है, ये हमें दिया गया है. इसलिए चतरभुज BCAE एक समानतर चतरभुज है, ठीक इसी तरह, BCFTB एक समानतर चतरभुज है. अब समानतर चतरभुज BCAE तथा समानतर चतरभुज BCFT एक इही आधार BC तथा एक इही समानतर रेखाओं BC तथा AD के बीच स्थित हैं. इसलिए समानतर चतरभुज BCAE का क्षित्रभल बराबर है, समानतर चतरभुज BCFT के क्षित्रभल के, इसे समीकरण एक से चिन्हित कीजिए. हम जानते हैं कि समानतर चतरभुजों के विकर्ण उसे बराबर क्षित्रभुज वाले दो त्रिभुजों में बाढ़तेते हैं. इसलिए तिर्भुज DBC का क्षित्रफल बराबर होगा समानतर चत्रभुज BCFT के क्षित्रफल के आधे के, इसे समीकरण 2 से चिन्हित कीजिए. और तिर्भुज ABC का क्षित्रफल बराबर है समानतर चत्रभुज BCAE के क्षित्रफल के आधे के इसे समीकरण 3 से चिन्हित कीजिए अब समीकरण 1 से समानतर चत्रभुज BCAE का क्षित्रफल बराबर है समानतर चत्रभुज BCFT के क्षित्रफल के इसलिए समानतर चत्रभुज BCFD का आदा क्षित्रफल बराबर है समानतर चत्रभुज BCAE के आदे क्षित्रफल के इसलिए सिद्ध होता है कि त्रिभुज ABC का क्षित्रफल बराबर है त्रिभुज DBC के क्षित्रफल के इस प्रमे का विलोम कथन भी सत्य है, जिसके अनुसार समान क्षित्रफल वाले दो त्रिभुज जिनके आधार एक ही हैं या बराबर हैं, एक ही समानतर रेखाओं के बीच स्थित होते हैं. उधारण, एक त्रिभुज A, B, C में E माधिका A, D का मध्य बिंदु है, सित्धि कीजिए कि त्रिभुज B, E, D का क्षित्रफल बराबर है एक बटे चार त्रिभुज A, B, C के क्षित्रफल के. हल दिया गया है, A, D त्रिभुज A, B, C की माधिका है, इसलिए या त्रिभुज A, B, C को बराबर क्षित्रफल वाले दो त्रिभुजों में बांटेगा. इसलिए त्रिभुज A, B, D का क्षित्रफल बराबर है, त्रिभुज A, C, D के क्षित्रफल के. इसके अनुसार त्रिभुज A, B, D का क्षित्रफल पराबर है एक बटे दो त्रिभुज A, B, C के क्षित्रफल के इसे समीकरन एक से चिन्नित करें त्रिभुज A, B, D में A, D का मत्यविंदू E है इसलिए B, E मातिका है इसलिए त्रिभुज B, E, D का क्षित्रफल पराबर है त्रिभुज A, B, E के क्षित्रफल के अर्थात त्रिभुज B, E, D का क्षित्रफल पराबर है एक बटे दो त्रिभुज A, B, D के क्षित्रफल के अर्थात समीकरण एक के अनुसार त्रिभुज BED का क्षित्रफल बराबर है एक बटे दो गुणा एक बटे दो त्रिभुज ABC के क्षित्रफल के जिससे यह सिद्ध होता है कि त्रिभुज BED का क्षित्रफल बराबर है एक बटे चार त्रिभुज ABC के क्षित्रफल के चिद्ध करिए कि किसी समानतर चत्रभुज के विकर्ण उसे बड़ाबर क्षित्रफल वाले चार त्रिभुजों में विभाजित कर देते हैं। हल हम जानते हैं कि समानतर चत्रभुज के विकर्ण एक दूसरे को समदुई भाजित करते हैं। इसलिए O, A, C और B, D का मथिपिंदु है. त्रिभुज A, B, C में B, O माथिका है, इसलिए या इसे बराबर क्षित्रफल वाले दो त्रिभुजों में विभाजित करेगा. इसलिए त्रिभुज A, O, B का क्षित्रफल वराबर है, त्रिभुज B, O, C के क्षित्रफल के, इसे समीकरण एक से चिहनित करें. त्रिभुज B, C, D में C, O माथिका है, इसलिए त्रिभुज B, O, C का क्षित्रफल वराबर है, त्रिभुज C, O, D के क्षित्रफल के, इसे समीकरण 2 से चिहनित कीजिए ठीक इसी तरह तिर्भुज COD का ख्शेत्रफल बराबर है तिर्भुज AOD के ख्शेत्रफल के इसे समीकरण 3 से चिहनित करें समीकरण 1, 2 और 3 से हमें ये पता चलता है कि तिर्भुज AOD का ख्शेत्रफल बराबर है त्रिभुज B O C के क्षेत्रफल के, जो की पराबर है त्रिभुज C O D के क्षेत्रफल के, जो की पराबर है त्रिभुज A O D के क्षेत्रफल के. इसलिए यह सित हुआ कि किसी समानतर चत्रभुज के विकर्ण उसे बराबर क्षित्रफल वाले चार त्रिभुजों में विभाजित कर देते हैं क्या आप जानते हैं सिकंद्रिया के हीरोन एक्षिताब्दी ईसापूर्व ने त्रिभुज के एक्षित्रफल के सूत्रगी खोच की थी गणित के तिहास में वह सबसे अधिक इसी सूत्र के कारण जाने जाते हैं जिसका नाम उनहीं के नाम पर है सारांश आये हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में तोहराएं किसी आक्रिती का क्षित्रफल वह संख्या किसी काई में है जो उस आक्रिती के अंदर आने वाले सम्दल को दर्शाती है दो सर्वांग सम् आक्रितियों के क्षित्रफल बराबर होते हैं लेकिन इस कथन का विलों भी सही हो ये आविशक नहीं है दो आक्रितियां यदि एक ही आधार परिस्थित हैं और उभे निष्ठ आधार के सम्मुग स्थित उनके शीर्ष एक एसी रेखा परिस्थित हैं जो आधार के समानतर हैं तो वो आकृतियां एकी ही आधार और एकी ही समानतर रेखाओं के बीच की आकृतियां कहलाएंगी। एकी ही आधार या बराबर आधारों और एकी ही समानतर रेखाओं के बीच इस्थित समानतर चतरभुजों के क्षितरफल बराबर होते हैं। एक ही आधार या बराबर आधारों पर इस्थित समान क्षित्रफल वाले समानतर चत्रभुज एक ही समानतर रेखाओं के बीच इस्थित होते हैं। एक ही आधार या बराबर आधारों और एक ही समानतर रेखाओं के बीच इस्थित त्रिभुजों के क्षित्रफल समान होते हैं। एक ही आधार या बराबर आधारों पर इस्थित समान क्षित्रफल वाले समानतर चत्रभुज एक ही समानतर रेखाओं के बीच इस्थित होते हैं। एक ही समानतर रेखाओं के बीच इस्थित होते हैं। झाल झाल